नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत, वंदन, अभिनंदन है आप सभी का online special YouTube channel में। दोस्तों आज की जो विशेष क्लास में हम पढ़ेंगे वो है विषाणु और जीवाणु के बारे में हम जानेंगे, विशेषतः वायरस और Bacteria इंग्लिश में जिसे कहेंगे। इसके पहले एक वीडियो और अपलोड कर चुके हैं जो कि सेल और सेल स्ट्रक्चर पर था, वो अभी तक आपने नहीं देखा तो लिंक आई बटन पर मिल जाएगी, उसको देखना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों इस विशेष क्लास में हम लोग जो है छोटी छोटी चीज़ें को ध्यान में रखते हुए कंटेंट बनाया है ताकि आपके एग्जाम पॉइंट से कुछ भी चीज़ें नहीं छूटे। चाहे आप जेई की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, शिक्षा भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, पुलिस विभाग की या अन्य स्टेट लेवल की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें साइंस पूछा जाता है, वहाँ पर जो है ये आपको काम आने वाला है। तो बिना समय गंवाए दोस्तों हम शुरू करेंगे आज का टॉपिक जो कि होगा वायरस और Bacteria के ऊपर। एक बात और याद दिलाना चाहूँगा दोस्तों आप सभी को, आप नए व्यूअर हैं Online Special पे तो Online Special को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियो की लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले आपके पास हो। साथ ही साथ लाइव क्लास का टाइम ध्यान रखिए, 12:15 पर जो है लाइव टेस्ट सीरीज शुरू हो जाती है, जिसमें एग्जाम पैटर्न पर जो है टेस्ट लिया जा रहा है, चल रहा है टेस्ट सीरीज उसमें, तो उसको भी देखना बिल्कुल भी ना भूलें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। शुरू करते हैं दोस्तों। पहला टॉपिक है हमारे पास विषाणु, या हम लोग पहले वायरस की बात करेंगे। तो वायरस लैटिन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है विष या पॉइजन। विषाणु सूक्ष्म कण होते हैं जो जीव कोशिकाओं में अनेक प्रकार की बीमारियां पैदा करते हैं। रूसी वैज्ञानिक इवानोवस्की ने सर्वप्रथम मोजेक रोग से पीड़ित तंबाकू के पौधे की पत्ती के स्वरस में विषाणु की खोज की थी। ध्यान रखिए, तो ऐसे ही इंपॉर्टेंट जो है पॉइंट आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखना है, किसने खोज की थी सर्वप्रथम, कि कौन सा पौधा था, किसमें जो है एक्सट्रैक्ट किया था, कहाँ से। अगला जो नेक्स्ट थे स्टेनले नामक वैज्ञानिक थे जो 1935 में यह बताया था कि वायरस प्रोटीन से बने होते हैं। किसी भी वायरस में डीएनए तथा आरएनए दोनों ही नहीं पाए जाते। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और कंफ्यूजिंग क्रिएट करने वाले दो पॉइंट आगे के, दोनों अच्छे से सुनिए। पहली चीज तो किसी भी वायरस में डीएनए तथा आरएनए दोनों नहीं पाए जाते। पादप वायरस में मुख्यतः, यहाँ पर पादप वायरस की बात हो रही है दोस्तों, आरएनए तथा जंतु वायरस में डीएनए पाया जाता है। तो ये दोनों ही पॉइंट आपको कंफ्यूजन क्रिएट करेंगे, तो इनको अच्छे से आप ध्यान रखिए किसमें क्या चीज़ मिलती है क्या नहीं मिलती है। आगे देखेंगे अगला पॉइंट है, ऐसे विषाणु जो जीवाणु पर आश्रित रहते हैं तथा उन्हें अपना भोजन बनाकर नष्ट कर देते हैं वह जीवाणु भोजी कहे जाते हैं। अगला देखेंगे दोस्तों, विषाणु या वायरस से मनुष्य में फैलने वाले रोगों के बारे में हम लोग बात करेंगे। यहाँ रोग का नाम होगा और यहाँ पर कौन सा अंग उससे प्रभावित होता है। चेचक की बात करेंगे, स्मॉल पॉक्स सभी ने सुन रखा हुआ है, पूरे शरीर पर फैलता है। पोलियो की बात करेंगे तो ये किसको डैमेज करती है, तंत्रिका तंत्र को जो है हार्म करती है। इन्फ्लुएंजा, या Flu जिसे कहते हैं, तो वो श्वसन तंत्र पर जो है प्रभावित करती है। मस्तिष्क शोथ की बात करेंगे तो वो तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करती है। आगे देखेंगे खसरा की बात करेंगे, मिसल्स, ये पूरा शरीर जो है इससे अफेक्टेड होता है। हर्पीज की बात करेंगे, श्लेष्म झिल्ली या त्वचा को जो है प्रभावित करता है। रेबीज की बात करेंगे तो यह तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। रोहे की बात करेंगे तो ये नेत्र का रोग है। एड्स की बात करेंगे तो ये प्रतिरक्षा तंत्र को क्या कर देता है, डैमेज कर देता है। गलसुआ मम्प्स की बात करेंगे तो पेरोडिट लार या ग्रंथि को जो है ये क्या करती है, प्रॉब्लम क्रिएट करती है। आगे देखेंगे यहाँ पर जीवाणु या Bacteria की बात करेंगे तो जीवाणु का सर्वप्रथम विवरण एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने 1676 ईस्वी, ध्यान रखिए दोस्तों सन भी 1676 ईस्वी में दिया, जिन्होंने जीवाणु विज्ञान का पिता भी कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ध्यान रखिए। Bacteria शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हेनरी बर्ग ने 1829 ईस्वी में किया। ये पर्णहरित विहीन प्रोकैरियोटिक कोशिका वाले सरल एक कोशिका यानी यूनिसेलुलर जीव सूक्ष्म जीव होते हैं। ये एक कोशिका यूनिसेलुलर जीव होते हैं तथा इनकी कोशिकाएं भित्ति पेप्टिडोग्लाइकान, म्यूसिन, म्यूकोपेप्टाइड नामक पदार्थ से बनी होती है। ये परजीवी, मृतोपजीवी, सहजीवी तथा स्वपोषी प्रकार के होते हैं। तो ये टाइप ऑफ Bacteria भी इन्होंने बता दिया है। आगे देखेंगे Bacteria तथा उसके द्वारा संपादित क्रिया की बात करेंगे हम लोग तो प्रक्रिया तथा उपयोग और जीवाणु के नाम। दूध से दही बनना सभी को पता है, तो किस जीवाणु से होता है ये, तो Bacteria लैक्टोसाइन एसिडाइट से जो है ये बनता है। छाछ या मट्ठे का बनने की बात करेंगे तो स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस से बनता है। पनीर का निर्माण की बात करेंगे तो लैक्टोबैसिल लैक्टिस तथा स्ट्रेप्टोकोकस क्रीमोसिस से ये बनता है। अगला बात करेंगे पौधों में नाइट्रोजन का स्थानीकरण राइबोजियम लेगुमिनोसेरम से जो है ये बनता है। सिरका का निर्माण की बात करेंगे तो एसिटोबेटर एसिटी से बनता है। भोजन का विषाक्तीकरण की बात करेंगे तो कोलेस्ट्रोड्रियम ब्यूटोलिनियम से ये जो है बनता है। विनाइट्रीकरण की बात करेंगे तो बेसिलस माइक्रोबेसिलस इत्यादि से जो है ये बनता है। आगे बात करेंगे दोस्तों इंपॉर्टेंस ऑफ Bacteria. Bacteria का जो महत्व भी हम लोग देख लेते हैं। ये सड़े गले मृत अवशेषों का क्षय करते हैं, पहला बात और इम्पोर्टेंट बात। दूसरा, कोलेस्ट्रीडियम ब्यूटिनियम नामक जीवाणु का कारण जूट पटसन एवं सन सड़ जाते हैं, उनसे उसमें रेशा या फाइबर पैदा या प्राप्त होता है। कुछ जीवाणु कृषि फॉर्म में सहायक होते हैं, जैसे राइजोबियम लेगुमिनोरेसम नामक जीवाणु लेगुमिनियस कुल के पौधे की जड़ें में वायुमंडल से नाइट्रोजन लेकर उसे नाइट्रेट्स या NO3 में के रूप में परिवर्तित करता है, कन्वर्ट कर देता है। सिरका का निर्माण एसिटोबैक्टर एसिटी नामक जीवाणु द्वारा होता है और इसका उपयोग डेयरी उद्योग में भी किया जाता है। आगे देखेंगे दोस्तों, अब हम लोग यहाँ पर जो है कुछ जीवाणु के कारण मनुष्य में होने वाले रोगों एवं लक्षण की बात करेंगे।
तो ये सबसे सिंपलेस्ट और इजी वे है याद करने का। सबसे पहले हम रोग का नाम देखेंगे, जीवाणु का नाम देखेंगे, संक्रमण देखेंगे और मुख्य लक्षण को यहाँ पर जानेंगे। सबसे पहले हैजा की बात करेंगे तो जो जीवाणु होगा इसमें वो होगा विब्रो कॉलेरी होगा। संक्रमण किससे फैलता है? दूषित भोजन, जल मल में मक्खियों द्वारा 1 से 2 दिन में जो है ये संक्रमण फैलने लगता है। लक्षण क्या होंगे अब इसके? तो इसके लक्षण होंगे डायरिया, वमन, निर्जलीकरण इत्यादि। आगे देखेंगे तपेदिया, यक्ष्मा, ट्यूबरक्लोसिस जिसे टीबी इन कॉमन लैंग्वेज में हम लोग बोलते हैं, तो इसका जीवाणु होगा माइक्रोबैक्टीरिया ट्यूबरक्लोसिस जो है जीवाणु का नाम है। संक्रमण की बात करेंगे तो संक्रमित व्यक्ति के छींकने, कफ इत्यादि द्वारा फैलता है ये। सर्दी, जुकाम, कफ, सीने में दर्द एवं जो इसके क्या होंगे मुख्य लक्षण होंगे ये सारे। सुजाक की बात करेंगे तो इसका जो जीवाणु होगा वो होगा निसेरिया गुनोइरिया जो है इसके जीवाणु होगा। संभोग द्वारा 2 से 8 दिन में यह फैलने लगता है। अब इसका मुख्य लक्षण है यूथेरिया का लाल हो जाना, सूख जाना तथा मवाद आना जो है इसके लक्षण होंगे। अगला देखेंगे धनुष टंकार की बात करेंगे तो इसका जीवाणु होगा कोलेस्ट्रोडियम टेटिनी। मृदा में उपस्थित जीवाणु द्वारा 2 से 40 दिन में जो है ये संक्रमण फैलता है। मांसपेशियां एवं जबड़ों में खिंचाव तथा ऐंठन आने लगती है, इसके मुख्य लक्षण हैं। आगे देखेंगे दोस्तों, अगली जो है कुछ बात करेंगे तो हम देखेंगे आगे आंत्र ज्वर या टाइफाइड की बात करेंगे तो इसमें जीवाणु जो होगा उसका नाम है सेलमोनेला टाइफी जो है जीवाणु का नाम है। अब संक्रमण किससे फैलता है? दूषित भोजन, जल, विष्ठा तथा मुख्य मधुमक्खियों द्वारा फैलता है। इसमें क्या होगा? ज्वर होगा, वमन, डायरिया, ठंड तथा पेट दर्द होता है। कुकरी खांसी की बात करेंगे तो हीमोफिलस पर्ट्यूसिस जो जीवाणु के कारण होता है ये वायु में खांसी द्वारा छींक से जो है फैलता है। सूखी खांसी, सांस फूलना इत्यादि जो है इसमें होने लगता है। आगे बात करेंगे दोस्तों, अगला है हमारे पास सिफिलिस। सिफिलिस की बात करेंगे तो जिसमें जो जीवाणु होगा वो होगा ट्रिपोनेमा पेलिडियम। प्रत्यक्ष संपर्क द्वारा या मुख्यतः संभोग द्वारा यह फैलता है। जेनिटिलिया पर सख्त एवं पीड़ा रहित फोड़ा होना या त्वचा पर फुंसियाँ इत्यादि होना। भोजन विषाक्तता या बॉटुलिज्म की बात करेंगे तो इसमें जो जीवाणु होगा वो होगा कोलेस्ट्रोडियम बोटुलिनियम होगा। भोजन में जहर उत्पन्न करने वाले जीवाणु से ये फैलता है संक्रमण। और उदर विकार, वमन, डायरिया, दृष्टि दोष इत्यादि इससे फैलता है। कुष्ठ रोग की बात करेंगे तो इसमें जो जीवाणु होगा वो होगा माइकोबैक्टीरियम लेप्रिस। ये लंबे समय तक संक्रमित व्यक्ति के निकट संपर्क में रहने से फैलता है और संक्रमित अंग का सड़ना अंग का संज्ञा शून्य होना, अंगों का विकृत हो जाना, इसके जो है लक्षण होंगे। तो दोस्तों आज का टॉपिक यहीं तक रखेंगे। आज हम लोगों ने जो है क्या देखा, वायरस और Bacteria के बारे में हम लोगों ने जाना। इसके पहले एक जो वीडियो सेल और सेल स्ट्रक्चर का अपलोड हो चुका है, अभी आपने नहीं देखा तो लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगी, उसको देखना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही साथ दोस्तों आपको याद दिलाना चाहूँगा, अगर आप नए व्यूअर हैं Online Special पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियो की लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले आपके पास हो। साथ ही साथ लाइव क्लास का टाइम आप ध्यान रखें, 12:15 पर जो है लाइव क्लास शुरू हो जाती है, लाइव टेस्ट सीरीज शुरू हो जाती है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।